नमिश्का न्यूस 29 इंडिया में आपका आज स्वागत है मैं हूँ पूजा शेंडे आई ये नज़र आलते हैं आज की खास कबर पर बारा घंडे की बारिश ने राइसें शेत्र में तबाही मचा दी इन जली बस्तियों में पानी भरने से हालाद बिगड गए है एंडियारेस की टीम ने रैस्क्यू करकी मुस्तादी से सागर मार्ग पर अमरावत घाटी के नाले से पांच लोगों को सरक्षित निकाला हाला की राइसें कलेक्टर रैस्प्रिया मिश्रा, एस्पी जगत से ही राजपूत और SGM MP बरार सहित अन्य अफसर स्थिती पर नजर बनाये हुए है रैसें में मात्र 12 घंटे की बारिश से चारो और पानी ही पानी हो गया हालाद बद से बत्तर होते नजर आ रहे हैं हालाद यह है कि रैसें का सडक संपर्ग सभी जगह से टूट गया है और रैसें एक टापू की तरह नजर आ रहा है वहीं रैसें से भूपाल मार्ग पर दरगाह शरीफ के रिप्टी पर 12 फिट पानी है तो विदीशा जाने वाले कोडी नदी पर 15 फिट से उपर पानी बह रहा है रैसें का सागर से भी संपर्ग टूटा हुआ है यहां पर टोल टैक्स नाके पर तीन फिट पानी अभी बाकी है पताया चाहरा है कि रात में एक बाइक सवार बह गया था जुससे रैसें पुलिस एंडी आरेस की टीम और रैसें के कुछ युवाओं ने मिलकर रैस्क्यू क पर के बचाया इधर पिपलाई गाओं में क्यूवक में पांच आदमियों को बचाया लेकिन वह चप्पल उठाने के चक्कर में शक्री लामक यूवक पानी के बहाव में तेज बह गया रैसें से तारिक खान के रिपोर्ट देश भर में एद जहां बकरा एद का त्योहार हर्शो लास से मनाया जाएगा डिनोरे जुले की जामा मजजित में मौलाना हाफिज साहब ने मुस्लिम समाच जन को इद की नमाज अदा करवाई सभी नमाजियों ने देश प्रदेश में खुशाली वा अमन्चैन के लिए दुआए मांगी पंधाना में बकरा एद की मौकी पर मौलाना उस्मान हाफिज कादरी ने करीब 500 मुसलिम भायों को इदगाह पर एद की नमाज पढ़ाई एवं एक दूसरे को इद की मुबारक बात दी इस मौके पर बच्चों में काफी उच्साह देखा गया इस मौकी पर नगर पंचायत पर वो धुमधाम से बनाए गया इदगाह पर हुसैनी मज्युद के पैसे इमाम मौहमद अश्रफ द्वारा इद उल जुहा की नमाज अदा की गई अंजुमान इसलाम कमिटी के सदर कयूम अश्रफी ने बताया कि इद के मुबारक मौके पर चारोर भाई च्वारे का वातावरन बना रहे इद गाह में नमाज अदा करते वक्त सभी समाध जनों ने खुदा से बाढ़ पीडितों को मदद मिले ऐसी दुआय मांगिए बढ़ा विधायक हितेंदर सेह सोलंकी ने सभी मुस्लीम समाध जनों को ईद की मुबारक बात दे सिहोर जुले की इच्छावर तैहसल की ग्राम पालखेडी प्रहलाच से परमार का निधन हो गया था गाव मिल सित शम्षान में टीन शैड नहीं होने से अंतीम संसकार करने में दिक्कतों का सामना करना पड़ा शम्षान में टीन शैड नहीं होने की कारण बारिश के चलते पांच घंटे तक मृतिक का अंतीम संसकार नहीं हो सका इसके बाद ग्रामीन घर से टीन की चादर और लगड़ी लेकर आया और अस्थाई सेट बनाया तब जाकर मृतक का अंतीम सुन्सकार किया जा सका हम आपको बता दे कि इस गाउं को शेत्रे विधाई को शेलेंद्र पटेल द्वारा गोद लिया गया है अभी की खास खबरों बस इतना ही और खबरों क्ली बने रहे है न्यूस 29 इंडिया के साथ एक देश सारे प्रदेश